Hello Everyone, स्वागत है आप सबका मेरी किचन में। तो आज मैं लेकर आई हूँ Hakka Noodles, जो कि बच्चे बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो ये टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है, क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी सारी सब्जियाँ ऐड की हैं। तो आप ये ज़रूर ट्राई करना, बाज़ार के नूडल्स आप खाना भूल जाएंगे, ये बहुत टेस्टी बनता है। तो इसलिए आप वीडियो में पूरा एंड तक बने रहिए मेरे साथ। तो चलिए इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। तो इसमें क्या-क्या जाएगा दिखाती हूँ आपको। तो इसके लिए मैंने ले लिए हैं Hakka Noodles के तीन पैकेट, क्योंकि एक पैकेट जो है 150 ग्राम का है। तो इसमें जो सब्जियां जाएंगी, ये शिमला मिर्च ले ली है तीनों कलर की, और ये cabbage और, अ, carrot ले लिए है, और ये स्पाइसेस, और इधर जितने भी Sauces इसमें जाएंगी वो मैंने ले ली हैं। तो सब्जियों को ऐसे लंबे लंबे स्ट्रिप में काटना है हमने, गाजर और शिमला मिर्च सभी को। तो इधर हमने पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो जो हमारे नूडल्स हैं इनके ब्रिक जो है हमने, अ, बॉइलिंग वाटर में डालने हैं। तो सबसे पहले मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है। तो नमक ऐड करने के बाद इसमें हमने ये तीनों पैकेट मैंने डाल देने हैं। तो इसमें थोड़ा सा हमने ऑयल ऐड करना है ताकि ये आपस में स्टिकी ना हो। तो इनको आपको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, तो ये अपने आप जब हम, अ, बनाएंगे तब हम इससे, अ, काट लेते हैं। तो इसमें थोड़ा सा ऑयल, अ, डालने के बाद इसको हम बॉईल करेंगे, और बॉईल जो है इसको हम 90% ही करेंगे, इसको बहुत ज़्यादा नहीं बॉईल करना है। तो जब हमने देखा कि थोड़ा सा ये रह जाए 10%, तो इसको हमने बंद कर देना है और इसके ऊपर ठंडा पानी डाल के हमने इसको, अ, छलनी में छान लेना है और इसको ठंडा करने के लिए हम रख देंगे। तो इधर हमने कढ़ाई रख दी है और इसमें हम डालेंगे वेजिटेबल ऑयल। तो वेजिटेबल ऑयल जो है हमने, अ, डेढ़ चम्मच डालना है, अ, टेबलस्पून। तो इसमें अब हम डालेंगे स्लाइस किए हुए onion, और इन सबको हमने तेज़ आंच पे ही फ्राई करना है, इसको धीमी आंच पे नहीं फ्राई करना है, क्योंकि हमने सब्जियों का जो, अ, क्रंची है वो, अ, इनका क्रंच जो है हमने बनाए रखना है। तो सबसे पहले हम इसमें गाजर ऐड करेंगे क्योंकि गाजर को टाइम लगता है। उसके बाद ये yellow शिमला मिर्च और ये रेड bell pepper, और इसमें अब डालेंगे हमने green वाली, ये तीनों को हमने डाल देना है और अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। तो ये देखिए कितना प्यारा कलर लग रहा है, क्योंकि जो सब्जियां हैं बहुत ही ज़्यादा फ्रेश कलर देती हैं और खाने में। तो अभी इसमें हम ऐड कर देंगे ये लहसुन। लहसुन मैंने पहले डालना था जो मैं भूल गई थी, तो इसलिए मैं अब डाल रही हूँ। तो इसमें इसको अच्छी तरह से हमने फ्राई कर लेना है।
तो अभी इसमें डाल देंगे हम नमक। नमक हमने स्वाद अनुसार डालना है क्योंकि हमने पहले भी डाला हुआ है। अभी इसमें डाल देंगे kali मिर्च और ये chilly flakes. तो इसको अगर ज़्यादा स्पाइसी बनाना है तो आप थोड़ा सा और इसमें chilly flakes ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे को ज़्यादा स्पाइसी नहीं चाहिए तो इसलिए मैंने कम डाला है। हाफ़ हाफ़ टी स्पून डाला है। तो इसको ढक के दो मिनट के लिए हमने पकाना है। और अब इस, ये हमारा पक चुका है, थोड़ा सा इसका जो सॉफ्ट हो गई है हमारी सब्जियाँ सारी। तो अब इसमें हम डालेंगे cabbage जो हमने बारीक बारीक काट ली थी, तो ये नरम हो गई हैं। तो अब जो हमने cabbage ऐड करनी है, क्योंकि cabbage जो है बहुत जल्दी हो जाती है स्टीम से ही, इसलिए हमने इसको लास्ट में डाला है। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। तो ये देखिए कितनी सारी सब्जियाँ मैंने डाली हैं, तो इसलिए जो ये है काफ़ी हेल्दी है। इसमें हम बीन्स भी डाल सकते हैं, वो मैंने नहीं डाले हैं। तो इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है। और अब इसमें हम डालेंगे सारी सॉसेस जो हमने बना ली हैं। इसमें सबसे पहले डालेंगे हम tomato sauce. ये सारी सॉसेस जो हैं मैंने सारा मेज़रमेंट इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अभी डालेंगे soya sauce और ये सिरका white vinegar डालेंगे और अब डालेंगे इसमें रेड chilly sauce. आप green भी डाल सकते हैं, दोनों का टेस्ट सेम होता है। तो इसको अब अच्छी तरह से हम मिला लेंगे और इन सबको हमने तेज़ आंच पे ही बनाना है क्योंकि जिनका क्रंचीपन जो है हमने बरकरार रखना है। और अब हम मिला देंगे इसमें जो हमारे Noodles हमने ठंडे किए हुए थे वो इसमें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इनको हमने अच्छी तरह से इसमें मिक्स करना है। तो ये देखिए एक और स्पून लेके उसके साथ अच्छी तरह से अल्ट पलट के हमने अच्छी तरह से सारा मिक्स करना ताकि सॉसेस का कलर जो है और सब्जी का कलर जो है सारा इसमें Noodles के ऊपर आ जाए। तो ये देखिए आप कि मैं कैसे बना रही हूँ। तो ये हमारा अच्छी तरह से बन गया है। ये देखिए बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, बहुत ही अच्छी बनी है। तो आप ये मेरी recipe जो है ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए इसको हम अभी सर्व कर लेते हैं। तो <clears throat> इसको एक बाउल में हमने सर्व करना है। जी गर्मा गर्म सर्व कीजिए, ट्रस्ट मी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है ये Noodles. तो <clears throat> बच्चे बड़े किसी को भी सर्व कीजिए, आप लंच बॉक्स में भी लेके जा सकते हैं, ये बहुत स्वाद लगते हैं। तो जो मेरे चैनल पर नए हैं तो PLEASE चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नई हेल्दी recipe के साथ, और तब तक के लिए bye bye and take care, stay blessed.